Hi everyone, I am Chandresh Mehta. Welcome back to my channel Stepup. So in previous class we had done with trial and error theory of Thorndike. So in this video I am going to discuss with you the next theory of learning, that is classical conditioning theory by Ivan Pavlov. तो आइए सबसे पहले जानते हैं कि इस थ्योरी को हम और किन किन नामों से जानते हैं। Very first one is Ivan Pavlov's theory. Pavlov ने ये थ्योरी दी है, इसलिए Pavlov's theory, classical conditioning theory, respondent conditioning theory क्यों कहते हैं? देखो, इनका जो एक्सपेरिमेंट था, एक डॉग पर एक्सपेरिमेंट था। डॉग पहले किसी चीज़ को देखकर रिस्पॉन्स नहीं करता था, लेकिन डॉग की इस तरह से इन्होंने कंडीशनिंग की है, पेवलव ने इस तरह से कंडीशनिंग की है कि एट the end वो रिस्पॉन्स करता है, इसलिए इस थ्योरी को रिस्पॉन्डेंट कंडीशनिंग या classical conditioning theory कहते हैं। फिर आता है कंडीशन रिफ्लेक्स। रिफ्लेक्स एक्शंस वो होते हैं कि जिनको हम कंट्रोल नहीं कर सकते हैं, हमारी ऐसी अनैच्छिक क्रियाएं जिनको हम कंट्रोल नहीं कर सकते हैं, तो इनको पेवलव ने क्या किया है, कंडीशन किया है रिस्पॉन्ड करने के लिए। फिर आता है पेवोलियन कंडीशनिंग, इसलिए इस थ्योरी को पेवोलियन कंडीशनिंग भी कहा जाता है क्योंकि पेवलव के द्वारा डॉग पर एक्सपेरिमेंट किया जाता है और कंडीशनिंग करवाई जाती है, इसलिए इस थ्योरी को पेवोलियन कंडीशनिंग भी कहा जाता है। तो एक और नाम से इस थ्योरी को जाना जाता है जो कि यहाँ मेंशन नहीं है बट आपके एग्जाम पर्पज से इंपॉर्टेंट है, वो है एस एस लर्निंग या एस एस थ्योरी। अगर आपको याद होगा तो प्रीवियस वीडियो में हमने देखा, जब हमने ट्रायल एंड एरर थ्योरी को किया था तो उस थ्योरी को हमने देखा कि एस आर थ्योरी कहते हैं, एस आर बॉन्ड बनता है, स्टिमुलस और रिस्पॉन्स के बीच जब कनेक्शन होता है, बॉन्ड बनता है, एसोसिएशन होती है, तो आपकी लर्निंग पॉसिबल है, तब आपकी लर्निंग होती है। लेकिन इस थ्योरी में हम देखेंगे एस एस लर्निंग होती है, स्टिमुलस स्टिमुलस लर्निंग, मतलब यहाँ पे एस क्या है आपका, स्टिमुलस है। स्टिमुलस मतलब लालच, एक ऐसा लालच जो आपको रिस्पॉन्स करने के लिए बाध्य करता है। तो समझते हैं इस इसमें जो पहला एस है इसका क्या मतलब है। जो ये वाला एस है इसका मतलब है कि आपको नेचुरली एक्टिवेट करेगा रिस्पॉन्स करने के लिए। जैसे इस थ्योरी में एक्सपेरिमेंट में डॉग के सामने खाना रखा तो खाने को देखकर लार का टपकना स्वाभाविक था, तो ये स्टिमुलस क्या है, नेचुरली इसको एक्टिवेट कर रहा है रिस्पॉन्स करने के लिए। अब ये जो दूसरा स्टिमुलस है वो ये होता है कि पहले तो आपको बाध्य नहीं करता है रिस्पॉन्स करने के लिए, जैसे इसके सामने घंटी लाई, अब घंटी के आने से इसकी लार नहीं टपकी, लेकिन बाद में इस घंटी को एसोसिएट करते हैं दूसरी चीज़ से जिसकी वजह से ये रिस्पॉन्स करता है। अब जो है डॉग मात्र घंटी के बजने पर ही लार टपकाता है। तो कहने का मतलब है दूसरा स्टिमुलस ऐसा जो बाद में किसी चीज़ के साथ जुड़ने पर रिस्पॉन्स करने के लिए बाध्य करता है, वो होता है दूसरा स्टिमुलस। तो कहने का मतलब है यहाँ पर दो स्टिमुलस की वजह से लर्निंग होती है इस थ्योरी में।
तो समझते हैं डिटेल में आगे इस थ्योरी को। Very first one is point समझते हैं। देखो ये पॉइंट तो हमने क्लियर कर दी कि क्या क्या नेम है, हिंदी में इसको शास्त्रीय अनुबंधन सिद्धांत भी कहते हैं। तो समझते हैं, given by Ivan Pavlov, a Russian famous scientist, got a Nobel Prize in 1904 for the medicine and physiology. इनका जो वर्क था, इनका ये जो अपने एक्सपेरिमेंट कर रहे थे, अपने डॉग पर एक्सपेरिमेंट कर रहे थे डाइजेस्टिव सिस्टम को चेक करने के लिए। और इनका जो काम था ये पूरी तरह से आपकी psychology के फील्ड में ये काम नहीं कर रहे थे, इनका अपना काम था मेडिसिन के फील्ड में, इसलिए इनको नोबेल प्राइज़ भी दिया गया, but in medicine field. Pavlov, a Russian physiologist, first described classical conditioning in 1899 while conducting research into the digestive system of dog. तो पेवलव ने अपने लैब में एक डॉग को इस तरह से प्लेस किया था कि इसकी हर एक एक्टिविटी को ऑब्जर्व किया जाता था with the help of observation screen. देखा जाता था, ऑब्जर्व किया जाता था कि डॉग किस तरह से सलाइवा को सिक्रीट करता है, कब कैसे खाना लाया जाता है तो कितना सलाइवा सिक्रीट होता है, इस, इसके सामने खाना नहीं रखा जाता है तो फिर क्या करता है, क्या क्या एक्टिविटी होती है। तो ये एक एक्सपेरिमेंट था डाइजेस्टिव सिस्टम को चेक करने के लिए, जो कि बाद में फेमस होता है आपके लर्निंग की थ्योरी में, आपके educational psychology के थ्योरी में। तो समझते हैं एक्सपेरिमेंट को, फिर देखते हैं कि इन्होंने क्या ऑब्जर्व किया, किस तरह से जो है डॉग की ये कंडीशनिंग करवाते हैं रिस्पॉन्स करने के लिए। तो आइए समझते हैं एक्सपेरिमेंट को। देखो ये बात याद रखना बहुत ज़रूरी है, इससे पहले जो हमने थ्योरी की थी उस पर देखा था कि हमने कैट पर एक्सपेरिमेंट किया था थॉर्नडाइक ने, और वहीं इस थ्योरी में हम देख रहे हैं कि पेवलव ने एक्सपेरिमेंट किया है डॉग पर। तो ये एक्सपेरिमेंट पूछा जाता है कि किसने किस एनिमल पर एक्सपेरिमेंट किया है। तो शुरू करते हैं बिफोर कंडीशनिंग की। देखो इस समय हम कंडीशनिंग नहीं कर रहे हैं, बिफोर कंडीशनिंग वाली स्थिति है। सबसे पहले पेवलव क्या करता है, कुत्ते के सामने खाना रख देता है। अब ऑब्वियस सी बात है, खाने को देखकर कुत्ता क्या है, लार को टपकाएगा। ये हमारी नेचुरल चीज़ है, स्वाभाविक है कुत्ते का खाने को देखकर लार को टपकाना। तो अब ये खाना क्या है, यहाँ पर ये वर्क कर रहा है यूसीएस, कहने का मतलब है अनकंडीशन स्टिमुलस है ये। अब स्टिमुलस हमने देखा था कि कोई ऐसी चीज़ जो आपको एक्टिवेट करती है रिस्पॉन्स करने के लिए। तो खाना क्या है यहाँ पर, अनकंडीशन स्टिमुलस है। अनकंडीशन क्यों? क्योंकि ये बिफोर कंडीशनिंग वाली स्थिति है, अभी हमने कोई कंडीशनिंग नहीं कर रहे हैं। तो ये है यूसीएस। यूसीएस क्या है हमारे पास, खाना, जो हमें एक्टिवेट कर रहा है रिस्पॉन्स करने के लिए। अब रिस्पॉन्स कैसा आ रहा है इस खाने को देखकर, अनकंडीशन रिस्पॉन्स आ रहा है। तो अनकंडीशन रिस्पॉन्स क्या है, इसका सलाइवा जो ये सिक्रीट कर रहा है, मीन्स लार का आना यहाँ पर क्या है, अनकंडीशन रिस्पॉन्स है जो कि ट्रिगर कर रहा है अनकंडीशन स्टिमुलस। फर्स्ट केस में हमने देख लिया कि यूसीएस क्या सिक्रीट कर रहा है, सलाइवा सिक्रीट कर रहा है, लार आ रही है यूसीएस से, अनकंडीशन स्टिमुलस से हो रहा है अनकंडीशन रिस्पॉन्स, खाने से आ रही है लार। फिर सेकंड सिचुएशन हम देखते हैं, सेकंड फेज देखते हैं। सेकंड फेज क्या कहता है, अब कुत्ते के सामने रखा जाती है न्यूट्रल स्टिमुलस, मतलब तटस्थ जो है वो रखा जाता है न्यूट्रल स्टिमुलस। अब कुत्ते के सामने जब घंटी बजती है, अब क्या कुत्ता रिस्पॉन्स करेगा? जाहिर सी बात है नहीं करेगा, लार नहीं टपकेगी। तो घंटी को देखकर कुत्ते की कोई लार नहीं टपकती है, बिफोर कंडीशनिंग वाली स्थिति है। लेकिन हमने कंडीशनिंग क्या करनी है कि एट the end घंटी बजने पर कुत्ता लार को टपकाए, ऐसी हमने कंडीशनिंग करनी है। तो इसके लिए देखते हैं पावलोव क्या करते हैं। फिर आता है ड्यूरिंग कंडीशनिंग। हम बात करेंगे कैसे पावलोव जो है कंडीशनिंग करवाता है डॉगी की, वो हम देखते हैं कैसे करता है। पावलोव क्या करता है, घंटी बजाता है, खाना देता है, घंटी बजाता है, खाना देता है, घंटी बजाता है, खाना देता है। मतलब खाने को एसोसिएट किया जा रहा है किसके साथ, बेल के साथ। खाना दिया, घंटी बजाई, खाना दिया, तो एसोसिएशन हो रही है घंटी और बेल की। तो इसकी वजह से क्या हो रहा है, कुत्ता रिस्पॉन्स कर रहा है, कुत्ते की लार टपक रही है। तो यहाँ पर लार का टपकना क्या है, अनकंडीशन रिस्पॉन्स है जो कि ट्रिगर हो रहा है बेल प्लस फूड से। फिर आता है आफ्टर कंडीशनिंग। ये तो था कि किस तरह से जो है कंडीशनिंग करवाई। अब कंडीशनिंग में हमने देखा कि अब घंटी के बजने पर भी वो जो है रिस्पॉन्स आ रहा है, जब हम घंटी को एसोसिएट कर रहे हैं खाने के साथ, तो क्या है, कुत्ता रिस्पॉन्स कर रहा है, अनकंडीशन रिस्पॉन्स आ रहा है। लेकिन जब हम बाद में देखते हैं आफ्टर कंडीशनिंग, जब हम देखते हैं तो कुत्ते की इस तरह से कंडीशनिंग हो जाती है कि अब खाना रखो या ना रखो डजेंट मैटर, आप घंटी बजा दो, घंटी मात्र ही कुत्ता सलाइवा सिक्रीट करेगा, कुत्ते की लार टपकेगी। तो इस तरह से पावलोव जो है कंडीशनिंग करता है एक कुत्ते की, किस की किस तरह से जो न्यूट्रल स्टिमुलस होता है वो बाद में उसकी कंडीशनिंग कर दी जाती है और वो कंडीशन स्टिमुलस बन जाता है जो कि ट्रिगर करता है कंडीशन रिस्पॉन्स को। तो हम देखेंगे यहाँ पर कंडीशन स्टिमुलस क्या है। आपका कंडीशन स्टिमुलस है यहाँ पर बेल, जो कि रिस्पॉन्स ला रहा है। रिस्पॉन्स क्या आ रहा है, सलाइवा। देखो फर्स्ट केस में तो हमने देखा था कि अनकंडीशन स्टिमुलस होता था फूड, जिसकी वजह से आपका सलाइवा आता था। लेकिन आफ्टर कंडीशनिंग हमने देखा कि अब घंटी के बजने पर भी कुत्ता सलाइवा को सिक्रीट कर रहा है, लार को टपका रहा है। तो यहाँ पर बेल क्या है, कंडीशन स्टिमुलस है, और रिस्पॉन्स जो आ रहा है सलाइवा सिक्रीट कर रहा है वो आपका कंडीशन रिस्पॉन्स है। तो ये था एक्सपेरिमेंट पावलोव का एक डॉग पर, जिसमें हमने देखा कि किस तरह से कंडीशनिंग कर दी जाती है एक डॉग की रिस्पॉन्स करने के लिए। तो समझते हैं इसके प्रिंसिपल को इन रिटन फॉर्म कि क्या कहते हैं, यूसीएस क्या है। देखो एक्सपेरिमेंट में हमें क्लियर था कि यूसीएस क्या है, यूसीआर क्या है। तो ये प्रिंसिपल्स ऑफ classical conditioning है। अब अनकंडीशन स्टिमुलस क्या था, जब हमने देखा कि बिफोर कंडीशनिंग वाली स्थिति, तो यूसीएस क्या था, हमारा खाना यूसीएस था जो कि नेचुरली ट्रिगर करता है हमें रिस्पॉन्स करने के लिए। तो यूसीएस क्या है, यहाँ पर फूड हमारा यूसीएस है, अनकंडीशन स्टिमुलस है। अब बिफोर कंडीशनिंग हमने देखा कि फूड की वजह से क्या आ रहा था, सलाइवा सिक्रीट हो रहा था, लार टपक रही थी। तो हमारा लार क्या है, अनकंडीशन रिस्पॉन्स है, जो कि हमारा अनइंटेंशनल रिएक्शन होता है। नेक्स्ट बात करते हैं कंडीशन स्टिमुलस की। अब कंडीशन स्टिमुलस क्या होता है, the condition stimulus is the neutral signal that after being paired with the unconditioned stimulus trigger the condition response.
जो कि न्यूट्रल सिग्नल होता है। हमने एक्सपेरिमेंट में देखा न्यूट्रल सिग्नल क्या था, बेल। जब हमने इसको पेयर करना है किसके साथ, अनकंडीशन स्टिमुलस के साथ, मींस फूड के साथ जब हम इसको पेयर करेंगे तो इसकी वजह से जो है कंडीशन रिस्पॉन्स आएगा। अब कंडीशन रिस्पॉन्स क्या है, बेल प्लस फूड को जब एसोसिएट किया तो इसकी वजह से कुत्ते ने क्या किया, लार को टपकाया, अपने सलाइवा को सिक्रीट किया। तो यहाँ पे सी आर क्या है, अब सी आर देखेंगे तो सी आर क्या है आपका कंडीशन रिस्पॉन्स है, मींस लास्ट में सी एस के बाद आपका सी आर आता है जो कि ट्रिगर किया जाता है सी एस के द्वारा। तो यहाँ पर लार क्या है, सलाइवा सिक्रीट होना आपका सी आर है जो कि न्यूट्रल सिग्नल की वजह से ट्रिगर हो रहा है। जैसे इस पिक्चर में भी दिखाया है कि अनकंडीशन स्टिमुलस से क्या आता है आपका अनकंडीशन रिस्पॉन्स आता है। ये स्थिति है आपकी बिफोर कंडीशनिंग की, लेकिन जब आफ्टर कंडीशनिंग क्या कर देते हो, कंडीशन स्टिमुलस से आता है आपका कंडीशन रिस्पॉन्स। फिर हम नेक्स्ट बात करते हैं, there are three level of conditioning, before conditioning, after conditioning and the at the time of conditioning. अगर हम बात करें बिफोर कंडीशनिंग की तो इसमें क्या होता है, U C S is equal to U C R, मतलब अनकंडीशन स्टिमुलस से क्या आता है आपका अनकंडीशन रिस्पॉन्स आता है, मीन्स खाने की वजह से आपका सलाइवा सिक्रीट होता है। यू सी एस क्या है, फूड है, फूड से आपका सलाइवा आता है, सलाइवा क्या है आपका यू सी आर है। डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है कि पेवलव के डॉग एक्सपेरिमेंट में यू सी एस क्या है, यू सी आर क्या है। फिर बात करते हैं at the time of conditioning. Time of conditioning जब आप कर रहे हो तो आप न्यूट्रल स्टिमुलस को जोड़ रहे हो, एसोसिएट कर रहे हो अनकंडीशन स्टिमुलस के साथ। तो मीन्स न्यूट्रल स्टिमुलस क्या है यहाँ पे, बेल है, बेल को एसोसिएट कर रहे हो यू सी एस के साथ। यू सी एस क्या है, फूड है, जिसकी वजह से आपका सलाइवा सिक्रीट हो रहा है, मीन्स you C R unconditioned response आ रहा है। आफ्टर कंडीशनिंग क्या होती है आपकी, अब आप क्या कर रहे हो, कंडीशन स्टिमुलस से ही आप लार को सिक्रीट कर रहे हो। कंडीशन स्टिमुलस क्या है, बेल की वजह से ही आप सलाइवा को सिक्रीट कर रहे हो, आपकी लार टपक रही है मात्र बेल के बजने से ही। तो ये है आफ्टर कंडीशनिंग वाली स्थिति। फिर हम बात करते हैं, किसने जिसने स्क्रीनशॉट लेना है वो ले सकते हैं, सेम वही चीज़ जो हमने डिस्कस कर ली है। अब हम बात करते हैं <clears throat> process of learning, exam purpose से अगेन इंपॉर्टेंट वन। एक्विजिशन, एक टर्म आती है एक्विजिशन क्या है कि ये कंडीशनिंग को किस तरह से जो है कुत्ते ने एक्वायर कर लिया था, कि वो होता है कि जैसे बेल बजेगी, बेल के बजने से उसने रिस्पॉन्स किया, तो वो होता है एक्विजिशन। फिर आता है जनरलाइजेशन। जनरलाइजेशन है कि हर बेल कुत्ते के लिए समान है, वो डिस्क्रिमिनेट ही नहीं कर पा रहा, डिफ्रेंशिएट ही नहीं कर पा रहा है कि कौन सी बेल उसके खाने की है, कौन सी बेल उसके मंदिर में जो घंटी बज रही है वो है। अगर कुत्ता डिस्क्रिमिनेट ही नहीं कर पाता तो वो है जनरलाइजेशन। जब उसको जब वो सामान्यीकरण करता है, जब उसको पता नहीं है, जब वो डिस्क्रिमिनेट नहीं करता है कि कौन सी उसकी बेल है, वो होता है जनरलाइजेशन।
फिर आता है डिस्क्रिमिनेशन, मतलब discrimination is important for conditioning, कि अगर डिस्क्रिमिनेट कर पा रहा है डॉगी कि ये उसके खाने की बेल है, ये मंदिर में बजने वाली घंटी की बेल है, ये स्कूल में जो घंटी बज रही है उसकी बेल है, तभी जो है उसकी कंडीशनिंग होगी। जैसे यहाँ पे कुत्ते ने समझ लिया था कि ये उसके खाने की बेल है तो उसने डिस्क्रिमिनेट किया था, तो मतलब चूज़ ऑन बेल कि अपनी घंटी को चूज़ करना, वो है डिस्क्रिमिनेशन या डिस्टिंक्शन। फिर आता है एक्सटिंक्शन। एक्सटिंक्शन होता है कि एज टाइम पासिस रिस्पॉन्स करना आप भूल जाते हो। जब बार बार खाली अगर बेल बजाएंगे कुत्ते के सामने, बार बार आप खाली घंटी बजाते रहेंगे तो खाना नहीं देंगे, खाली बेल बजा रहे हो खाना नहीं देंगे, तो एक समय आएगा जब ये इस रिस्पॉन्स करना भूल जाएगा, वो है एक्सटिंक्शन, कि जब आप रिस्पॉन्स करना भूल जाते हो तो ये है एक्सटिंक्शन। फिर आता है स्पॉन्टेनियस रिकवरी। ये होता है कि अचानक से एकदम आपको याद आ गया, किसी दिन आपको याद आया, ओहो ये तो मेरे खाने की बेल थी, वो होता है स्पॉन्टेनियस रिकवरी। अचानक से कभी प्रैक्टिस के बाद याद आना, that is your spontaneous recovery. Direct पूछा जाता है, क्वेश्चन आ जाता है कि एक बच्चा है, ठीक है, बच्चा उसको पता लग जाता है कि क्लासरूम में जब पांच बेल बजती है तो उसको पता है कि ये उसके लंच टाइम की बेल है। तो देखो कंडीशनिंग हम इस तरह से कर देते हैं कि ऑटोमेटिकली हो जाता है ना कि क्लासरूम में पांच बेल बज रही है तो हमें पता होता है कि लंच टाइम की बेल है और अचानक से लंच बॉक्स सामने, तो वो क्या है, डिस्क्रिमिनेट कर दिया है बच्चों ने अपने कि ये हमारे लंच की बेल है, ये हमारे पीरियड की बेल है, ये हमारे मैथ्स की पीरियड की बेल है, ये हमारे साइंस के पीरियड की बेल है। तो बच्चों ने क्या है यहाँ पे डिस्क्रिमिनेशन किया है। कोई बच्चा है उसको पता नहीं लग रहा है कि ये उसके लंच की बेल है या उसके साइंस की पीरियड की बेल है या मैथ्स की पीरियड की बेल है, तो वहाँ पे क्या है जनरलाइजेशन होता है कि बच्चे को हर बेल एक जैसी लगती है, वो डिस्क्रिमिनेट नहीं कर पाता है। तो उस स्थिति में क्या होता है, बच्चा जनरलाइजेशन की स्थिति में होता है। तो ये है प्रोसेस ऑफ लर्निंग। नेक्स्ट बात करते हैं डिटर्मिनेंट्स ऑफ classical conditioning. इसमें आता है साइमल्टेनियस कंडीशनिंग। ये होता है कि घंटी के साथ साथ आपका खाना आना, घंटी बजाई खाना दिया, घंटी बजाई खाना दिया, जैसे इस केस में हुआ था, तो ये है साइमल्टेनियस कंडीशनिंग। फिर हम देखेंगे डिलेड कंडीशनिंग क्या है कि घंटी बजती रहेगी तब तक जब तक खाना ना आए। फिर हम देखेंगे कि इनमें से कौन सी इफेक्टिव रहती है। घंटी बजती रहेगी तब तक जब तक खाना ना आए, वो होता है डिलेड कंडीशनिंग। फिर आता है ट्रेस कंडीशनिंग। जब आप ट्रेस कंडीशनिंग करते हो तो घंटी के घंटी बजा दी, फिर दो तीन घंटे के बाद आप खाना दोगे, तो घंटी के कुछ समय के बाद खाना देना वो होता है ट्रेस कंडीशनिंग। जब आप फिर बैकवर्ड कंडीशनिंग करते हो, बैकवर्ड कंडीशनिंग होता है कि पहले आपने खाना दिया फिर आप घंटी बजा रहे हो, क्या इसका इम्पैक्ट पड़ेगा? नहीं। तो ये हमारे पास क्या है, लीस्ट इफेक्टिव कंडीशनिंग है। जब आप कंडीशनिंग करवा रहे हो तो ये मेथड आपका बहुत ही लीस्ट है और सबसे इफेक्टिव मेथड होता है आपका डिलेड कंडीशनिंग की तब तक आप वो चीज़ करोगे जब तक आपके पास रिस्पॉन्स ना आए, मतलब घंटी तब तक बचानी है जब तक खाना सामने ना आए। तो ये है आपका मोस्ट इफेक्टिव कंडीशनिंग टाइप।
तो that is all about the classical conditioning theory of Ivan Pavlov. I hope this theory is clear to all of you. फिर भी किसी को कोई क्वेरी हो, कोई uh, कुछ पूछना हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट कीजिए। अगर आपको ये वीडियो यूज़फुल लगी हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching Step Up, stay connected.